आइए प्रोटीन के वर्गीकरण को समझें। प्रोटीन का वर्गीकरण अलग-अलग आधार पर किया गया है। कभी इसे जल अपघटन के आधार पर विभाजित किया गया तो कभी इनकी संरचना के आधार पर विभाजित किया गया। हम पहला वर्गीकरण देखें, आणविक संगठन के आधार पर या इनकी आणविक संरचना के आधार पर इनका वर्गीकरण। तो इन्हें दो भागों में बांटा गया है, रेशेदार प्रोटीन जिसे फाइब्रस प्रोटीन भी कहते हैं, और दूसरा हो गया आपका ग्लोब्यूलर प्रोटीन जिसे गोल दानेदार प्रोटीन भी कहते हैं। आइए पहले प्रकार पर चर्चा करें। पहला है आपका रेशेदार प्रोटीन। रेशेदार प्रोटीन में पॉलीपेप्टाइड की जो श्रृंखला होती है वो एक के बाद एक जुड़ते जाती है। ये एक सीधी श्रृंखला होती है या फिर ये थोड़ा शीट के फॉर्म में रहेगी। इस प्रकार इनमें एक के बाद एक ये पॉलीपेप्टाइड जुड़ते जा रहे हैं। पॉलीपेप्टाइड जब जुड़ते हैं तो इनमें या तो हाइड्रोजन बॉन्ड होगा, हाइड्रोजन बंध की उपस्थिति होती है, साथ ही साथ डाइसल्फाइड बंध भी पाया जाता है। इन दोनों की उपस्थिति के कारण ये धागे की समान संरचना बनाते हैं और इसी आधार पर इन्हें हम रेशेदार प्रोटीन या फाइब्रस प्रोटीन कहते हैं। बात करें इनके उदाहरण की। उदाहरण से इनके गुणों पे हम आसानी से चर्चा कर सकते हैं। इनके उदाहरण हैं बाल और ऊन, फिर हमारी त्वचा, नाखून। तो इनके उदाहरण से आपको ये भी तो स्पष्ट हो गया कि ये जल में अघुलनशील होते हैं। तो जितने भी रेशेदार प्रोटीन हैं, फाइब्रस प्रोटीन हैं, ये जल में अघुलनशील होते हैं। दूसरी बात कि ये जो है हमारी संरचना बनाने में मदद करते हैं। त्वचा जो है वो किसी भी जीव की एक बाहरी ढांचा बनाती है। तो इनका मुख्य कार्य क्या हुआ? ये संरचनात्मक इकाई हैं। जितने भी रेशेदार प्रोटीन होते हैं ये संरचना बनाती हैं। हमने देखा है कि कुछ जीव जंतुओं में सींग पाए जाते हैं, तो ये जो सींग भी हैं वो फाइब्रस प्रोटीन, रेशेदार प्रोटीन के ही बने होते हैं। क्लियर है? तो देखिए कैरोटीन जिसमें नाखून, बाल, त्वचा, ऊन, सींग और कुछ पक्षियों के पंखों में ये कैरोटीन पाया जाता है जो कि रेशेदार प्रोटीन है। उसी प्रकार मायोसिन जो कि हमारी मसल्स को, हमारी मांसपेशियों को मजबूती देता है, ये भी रेशेदार प्रोटीन का उदाहरण है। और इन्हीं की मदद से हम आसानी से शीतलन और संकुचन जैसी क्रियाएं कर पाते हैं। इसका हम आसानी से अपने हाथों को और पैरों को मूवमेंट दे सकते हैं। तो ये था रेशेदार प्रोटीन।
अब बात करें ग्लोब्यूलर प्रोटीन की, जिसे हम गोल दानेदार प्रोटीन कहते हैं। नाम से ही समझ आ रहा है कि इनमें पॉलीपेप्टाइड जो होंगे वो एक दूसरे में उलझ जाते हैं। आइए देखें, ये जो पॉलीपेप्टाइड है ये आपस में क्या हो रहे हैं, कुंडलित होते जाते हैं। तो कुंडलित होने के कारण ये थोड़ी गोल संरचना बना देते हैं, जिससे इनका नाम पड़ गया है गोल दानेदार प्रोटीन। ये जल में घुलनशील होते हैं और इनका मेन काम क्या है कि ये जाकर बहुत सारी जैविक क्रियाएं हैं उस पे ये काम करते हैं। इनके उदाहरण हैं एंटीबॉडीज़, हीमोग्लोबिन। अंडे में जो सफ़ेद भाग है ये भी दानेदार प्रोटीन का ही उदाहरण है। इसके बाद देखें मायोग्लोबिन, ये सभी दानेदार प्रोटीन के उदाहरण हैं। आइए दानेदार प्रोटीन और रेशेदार प्रोटीन दोनों के गुणों को इन सारणी के द्वारा हम दोनों में आसानी से अंतर कर सकते हैं।
रेशेदार तथा गोल दानेदार प्रोटीन में अंतर। क्रमांक आधार गोल दानेदार प्रोटीन ग्लोब्यूलर प्रोटीन रेशेदार प्रोटीन फाइब्रस प्रोटीन। पहला संरचना। अम्लीय अथवा क्षारीय अमीनो अम्लों की शाखायुक्त त्रिविम संरचना द्वारा निर्मित। रेखीय संरचना। दूसरा विलेयता जल तनु अम्ल अथवा क्षार में विलेय। केवल सांद्र अम्ल अथवा क्षार में विलेय। तीसरा उदाहरण albumin, insulin, enzyme, keratin, myosin, collagen. चौथा कार्य। जैव प्रक्रिया को उत्प्रेरित करना, चयापचय प्रक्रिया को नियमित करना, रोगों से बचाव करना। त्वचा, केश, नाखून, पंख, सींग आदि को संरचना प्रदान करना।
दूसरा आधार जो कि प्रोटीन के वर्गीकरण के लिए ये है कि हमने उनका जब जल अपघटन किया, आप जानते हैं प्रोटीन कैसे बन रहे हैं, अमीनो अम्ल आपस में जुड़ते जाते हैं। जब ये अमीनो अम्ल आपस में जुड़ते हैं तो पेप्टाइड बंध बनते हैं जिससे प्रोटीन बन रहा है। जब हम इनका जल अपघटन करते हैं तो जल अपघटन करने से क्या उत्पाद प्राप्त हो रहे हैं उसके आधार पर फिर से इन्हें वर्गीकृत किया गया है। तो दूसरा आधार है इनके जल अपघटन के उत्पाद के आधार पर वर्गीकरण। चलिए देखें तो पहला जो है ये है सरल प्रोटीन। सरल प्रोटीन ऐसे प्रोटीन होते हैं जिनका जब हम जल अपघटन करते हैं तो केवल वहाँ हमें अमीनो अम्ल ही प्राप्त होंगे। अमीनो अम्ल ही आपस में जब जुड़ जुड़ कर पेप्टाइड बंध द्वारा ये इस प्रकार के प्रोटीन बनाते हैं, इन्हें हम कहेंगे सरल प्रोटीन। इन प्रोटीन में खास बात ये होती है कि ये हमारे शरीर की विभिन्न संरचनात्मक इकाइयाँ बनाते हैं। इनके उदाहरण हैं अंडे का सफ़ेद भाग, बाल में पाए जाने वाला केराटिन, उसके बाद चावल में पाए जाने वाला प्रोटीन, गेहूं में पाए जाने वाला ग्लूटेनिन, ये सारे सरल प्रोटीन के उदाहरण हैं। इनके जल अपघटन से केवल अल्फा अमीनो अम्ल प्राप्त होते हैं। आइए इसी के आधार पर जो दूसरा वर्गीकरण है वो देखें। दूसरा प्रोटीन जो कहलाएगा वो है संयुग्मी प्रोटीन। इस प्रोटीन में जब इनका जल अपघटन किया जाता है तो अमीनो अम्ल के अलावा भी हमें कुछ और अणु प्राप्त होते हैं। ऐसे अणु जो कि प्रोटीन नहीं है, जिनमें अमीनो अम्ल नहीं पाया जाता, इन्हें हम कहते हैं प्रोस्थेटिक समूह। तो ऐसे प्रोटीन जिनका जल अपघटन किया हमने तो वहाँ प्रोस्थेटिक समूह भी मिला, अमीनो अम्ल तो मिलेगा ही, हमें साथ में प्रोस्थेटिक समूह भी मिलता है, इसे हम कहते हैं संयुग्मी प्रोटीन। ये जो संयुग्मी प्रोटीन है ये प्रोटीन की जैविक क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं, प्रोटीन के साथ जुड़ते हैं और उनकी जितनी भी जैविक क्रियाएं हैं उनको ये क्या करेंगे, नियंत्रित करेंगे। आइए सारणी में देखें कौन-कौन से अप्रोटीन भाग जो हैं इन प्रोटीन में उपस्थित हैं।
कुछ संयुग्मी अम्लों के संयुग्मी भाग। क्रमांक संयुग्मी प्रोटीन, संयुग्मी भाग, प्रोस्थेटिक समूह।
पहला, न्यूक्लियोप्रोटीन, न्यूक्लिक अम्ल। दूसरा, ग्लाइकोप्रोटीन, शर्कराएँ। तीसरा, लिपोप्रोटीन, लिपिड। चौथा, फॉस्फोप्रोटीन, फॉस्फोरिक अम्ल। पांचवा, क्रोमोप्रोटीन, कुछ रंगीन पदार्थ। छठवां, धात्व प्रोटीन, कुछ धातुएँ।
तीसरा आधार जो है वो जल अपघटन से जब हमें साधारण और संयुग्मी दो प्रकार के हमने अभी प्रोटीन समझे हैं, सरल और संयुग्मी, तो इसी के आधार पर अब तीसरा जो है वो है व्युत्पन्न प्रोटीन। जब हम सरल या संयुग्मी प्रोटीन का आंशिक जल अपघटन कर रहे हैं तब हमें इस प्रकार के प्रोटीन प्राप्त होते हैं जिन्हें हम कहते हैं व्युत्पन्न प्रोटीन, जिनके उदाहरण हैं प्रोटियोस, पेप्टोन्स और पॉलीपेप्टाइड। इस प्रकार हमने देखा कि जल अपघटन के आधार पर इन्हें फिर से हमने तीन भागों में पढ़ा है, सरल प्रोटीन, संयुग्मी प्रोटीन और व्युत्पन्न प्रोटीन। इस प्रकार हमने जाना जल अपघटन के उत्पाद के आधार पर हमने इसे तीन भागों में बांटा है। पहला है सरल प्रोटीन, दूसरा संयुग्मी प्रोटीन और तीसरा है व्युत्पन्न प्रोटीन। आइए अब प्रोटीन की संरचना को समझें। प्रोटीन की संरचना को चार स्तरों में बांटा गया है, प्राथमिक संरचना, द्वितीयक संरचना, तृतीयक संरचना और चतुर्थक संरचना। प्रोटीन की प्राथमिक संरचना को समझें। जब हम प्रोटीन की बात कर रहे होते हैं तो हमें ये बिल्कुल स्पष्ट है कि प्रोटीन में बहुत सारे अमीनो अम्ल जुड़े हुए रहते हैं, जिससे इनमें पेप्टाइड की एक श्रृंखला पाई जाती है। तो प्रोटीन पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखला ही है। इन प्रोटीन में अमीनो अम्ल हमेशा एक निश्चित क्रम में, एक निश्चित क्रम में उपस्थित होता है। प्रोटीन में अमीनो अम्ल हमेशा एक निश्चित क्रम में होता है। ये अमीनो अम्ल पेप्टाइड बंध द्वारा जुड़े होते हैं। तो जब प्रोटीन की संरचना में केवल पेप्टाइड बंध है तो इसे हम प्राथमिक संरचना कहते हैं।
इस प्रकार की संरचना अधिकतर सीधी श्रृंखला वाली होती है। आइए एक उदाहरण से समझें। हीमोग्लोबिन जो कि 574 अमीनो अम्लों से बना होता है, इसमें प्रत्येक अमीनो अम्ल एक निश्चित क्रम में होता है। अब ये जो अमीनो अम्ल हैं, इनमें से केवल एक की अगर हम जगह बदल दें तो ये उस प्रोटीन का निर्माण नहीं करते, जिससे वहाँ थोड़ी सी विकृति आ जाती है। समझे? हमने हीमोग्लोबिन के पाँच सौ चौवन अमीनो अम्ल में से केवल एक का स्थान बदल दिया, जिससे इसकी संरचना बदल गई और अब ये एक जानलेवा घातक बीमारी का कारण बनता है। इस बीमारी को कहते हैं सिकल सेल एनीमिया। अब हम अच्छे से समझ गए कि हर एक अमीनो अम्ल की एक निश्चित जगह होती है। यदि वो अपनी जगह से हट जाता है तो वो प्रोटीन क्या हो रहा है, थोड़ा सा विकृत हो जाता है, जिससे वहाँ घातक बीमारियाँ हो सकती हैं। तो प्राथमिक संरचना में हमने समझा कि इसमें केवल पेप्टाइड बंध पाए जाते हैं। आइए समझें इनकी द्वितीयक संरचना को। प्रोटीन की द्वितीयक संरचना में पेप्टाइड बंध तो होते ही हैं, साथ ही साथ इनमें हाइड्रोजन बंध भी पाए जाएंगे। अब हाइड्रोजन बंध के कारण इनकी संरचना थोड़ी सी कुंडलित हो जाती है और इन्हीं कुंडली के आधार पर इन्हें फिर से हम दो भागों में बांटते हैं। पहला कहलाता है अल्फा हेलिक्स और दूसरा है बीटा लहरदार या इनकी संरचना। आइए समझते हैं अल्फा हेलिक्स संरचना को। आइए देखें अल्फा हेलिक्स संरचना। अल्फा हेलिक्स संरचना में जब हम अल्फा हेलिक्स की बात करते हैं तो खास चीज़ हमको ध्यान रखनी है कि ये राइट साइड से पूरा क्या होगा, रोटेट होता है और एक अमीनो अम्ल का कार्बोक्सिलिक ग्रुप और दूसरे अमीनो अम्ल के एमीन ग्रुप के बीच में देखिए हाइड्रोजन बंध बनता है और इनके हाइड्रोजन बंध बनने के कारण ये संरचना थोड़ी कुंडलित हो जाती है और ये राइट साइड से ऐसे कुंडलित संरचना बनेगी जिसको हम कहते हैं अल्फा हेलिक्स। अब हम समझते हैं बीटा हेलिक्स को। बीटा हेलिक्स में क्या होता है, पॉलीपेप्टाइड की जो श्रृंखला है वो एक ही तल में रहेगी। एक तल में ये एक पॉलीपेप्टाइड की श्रृंखला है और ये दूसरी पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला है। आइए समझें। देखिए एक के बाद एक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला है और इनमें साथ ही साथ क्या हो रहा है कि इनकी संरचनाएं ऊपर और नीचे इस प्रकार आती है।
और पॉलीपेप्टाइड संरचना जब आपस में इस प्रकार बनाते हैं तो दो संरचनाओं के बीच में देखिए बंध का निर्माण होता है। तो इस प्रकार ये क्या बनाएगी? बीटा संरचना बनाती हैं। अब आइए समझते हैं तृतीयक संरचना को। तो प्रोटीन की जो तृतीयक संरचना है, इसमें क्या होता है कि प्राथमिक संरचना और द्वितीयक दोनों ही संरचनाएँ के समान ये होगा, पर संरचनाएँ थोड़ी ज़्यादा कुंडलित हो जाती हैं और कुंडलित होने के कारण इनमें बंध की संख्या बढ़ जाती है। देखिए, हाइड्रोजन बंध है यहाँ पे, पॉलीपेप्टाइड चेन के बीच में बार बार क्या होगा? हाइड्रोजन बंध होगा। यदि हमारे अमीनो अम्ल में सल्फर उपस्थित है, क्योंकि बहुत कम अमीनो अम्ल ऐसे होते हैं जिनमें सल्फर होता है, तो वहाँ अगर सल्फर उपस्थित है तो सल्फर और सल्फर के बीच में भी जो बॉन्ड पाएगा आ, मिलेगा उसे हम कहेंगे डाइसल्फाइड बॉन्ड। तो दूसरा बॉन्ड होगा डाइसल्फाइड बॉन्ड। अब इसके बाद इसमें कहीं-कहीं देखेंगे आप आयनिक बंध भी पाया जाता है, क्योंकि हमारा जो अमीनो अम्ल ग्रुप है ये कहीं-कहीं आयंस के साथ जुड़ा होता है। अब ये आयंस कहाँ से हैं? तो जितने भी एल्किल ग्रुप होते हैं हमारे पास, एल्किल ग्रुप के बीच में भी यहाँ पे बंध बनता है। तृतीयक संरचना में हम देखेंगे कि बंध जो है वो ज़्यादा बन जाते हैं, जिसके कारण संरचना और कॉम्पैक्ट हो जाती है, एक दूसरे में कुंडलित हो जाती है। आइए चतुर्थक संरचना को समझें। प्रोटीन की चतुर्थक संरचना। हीमोग्लोबिन प्रोटीन की चतुर्थक संरचना को बनाता है। इसमें प्रोटीन की बहुत सारी यूनिट आपस में मिल जाती है और एक जटिल संरचना बनाती है। बहुत सारी कुंडली संरचना इसमें उपस्थित होगी। आइए समझें प्रोटीन की चतुर्थक संरचना को। जब पॉलीपेप्टाइड की बहुत सारी श्रृंखलाएँ, अलग-अलग श्रृंखलाएँ आपस में एक दूसरे के साथ बंध बना लेती हैं तो ये क्या हो जाती है? चतुर्थक संरचना। इसमें प्रत्येक जो पॉलीपेप्टाइड है उसको हम सब यूनिट बोलेंगे। तो मान लो हमारे पास चार पॉलीपेप्टाइड है तो इसे हम चार सब यूनिट कहेंगे और ये सारी सब यूनिट एक साथ इकट्ठा होकर इसकी चतुर्थक संरचना को बनाते हैं। अमीनो अम्ल आपस में जुड़ते हैं और जब ये जुड़ते जाते हैं तो प्रोटीन का निर्माण होता जाता है। तो जब अमीनो अम्ल जुड़ रहे होते हैं, देखिए एक अमीनो अम्ल का कार्बोक्सिलिक समूह, उसमें उपस्थित OH और दूसरे अमीनो अम्ल का एमीन समूह, उसका H, ये दोनों आपस में क्रिया करते हैं और जल का एक अणु बाहर निकलता है।
जैसे ही जल का एक अणु बाहर निकलता है, इनके मध्य एक बंध बनता है, जिससे दोनों अमीनो अम्ल आपस में जुड़ जाते हैं। इस बंध को हम पेप्टाइड बंध कहते हैं और इसी पेप्टाइड बंध के द्वारा ये अमीनो अम्ल आपस में जुड़ जुड़ कर प्रोटीन का निर्माण करते हैं। जब प्रोटीन का निर्माण हो रहा है, केवल दो अमीनो अम्ल आपस में जुड़ते हैं, इसे हम डाईपेप्टाइड कहते हैं। अगर दो से ज़्यादा अमीनो अम्ल है, तीन अमीनो अम्ल आपस में जुड़ रहे हैं, तो इसे हम ट्राईपेप्टाइड कहते हैं। और चार अमीनो अम्ल जुड़ रहे हैं तो इसे हम टेट्रापेप्टाइड बंध कहेंगे। इसी प्रकार पांच अमीनो अम्ल जब जुड़ते जाएंगे, इन्हें हम पेंटापेप्टाइड कहेंगे। प्रोटीन का विकृतीकरण। जब कभी भी हम प्रोटीन में या तो ताप बढ़ा दें या फिर उनमें किसी भी प्रकार का रसायन मिलाते हैं, ज़्यादातर अम्ल अम्ल मिलाने से या पीएच बदल देने से, और कभी-कभी ऐसा होता है कि विकिरणों के प्रभाव से जो प्रोटीन होता है उसकी संरचनाओं में परिवर्तन आ जाता है। आइए समझें। देखिए, जब हम अंडे को उबालते हैं, इसके ताप में परिवर्तन हो रहा है और अंडा उबलने के बाद इसका जो सफ़ेद हिस्सा है वह प्रोटीन भाग जो कि ग्लोब्यूलर प्रोटीन था वो रेशेदार प्रोटीन में बदल जाता है। इसे हम प्रोटीन का विकृतीकरण कहते हैं। प्रोटीन का जो विकृतीकरण है ये केवल द्वितीयक और तृतीयक संरचना में होता है। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि द्वितीयक और तृतीयक संरचना में हाइड्रोजन बंध पाया जाता है। जैसे ही हम विकृति कारक ताप या फिर पीएच वहाँ मिलाते हैं तो ये हाइड्रोजन बंध धीरे धीरे टूट जाते हैं और हाइड्रोजन बंध के टूटने के कारण ये जो कुंडलित संरचनाएं हैं ये वापस सीधी हो जाती हैं। तो आपका दानेदार जो प्रोटीन है वो रेशेदार प्रोटीन में बदल जाता है।
और जब कभी भी हम प्रोटीन का विकृतीकरण करते हैं तो वहाँ पे एंट्रोपी में परिवर्तन होता है, एंट्रोपी बढ़ जाती है। साथ ही प्रोटीन के विकृतीकरण करने से जो प्रोटीन है उसकी सक्रियता, उसकी कार्यक्षमता नष्ट हो जाती है, तो इसे हम कहते हैं प्रोटीन का विकृतीकरण। अब इनके प्रकार देखें। प्रोटीन का विकृतीकरण अनुत्क्रमणीय और उत्क्रमणीय दो प्रकार का होता है। यदि आप वहां से विकृति कारक को हटा दें और प्रोटीन अपनी पुरानी स्थिति में आ जाता है, इसे हम कहते हैं प्रोटीन का उत्क्रमणीय विकृतीकरण। और यदि विकृति कारक को हटा देने पर भी प्रोटीन अपनी पुरानी स्थिति में नहीं आ पाता, इसे हम कहते हैं प्रोटीन का अनुत्क्रमणीय विकृतीकरण। इसके उदाहरण हैं, अंडे को जब हम उबाल दें तो ये दानेदार प्रोटीन से रेशेदार प्रोटीन में बदल रहा है। और दूसरा उदाहरण लेंगे इसका, दूध से दही का बनना। चलिए प्रोटीन के कार्य को समझें। प्रोटीन मेम्ब्रेन प्रोटीन का भी काम करता है। जितनी भी कोशिकाएं हैं उनकी झिल्ली प्रोटीन की बनी होती है। प्रोटीन हार्मोन्स में भी उपस्थित होते हैं। हमारे शरीर में हार्मोन्स विभिन्न क्रियाओं का क्या करते हैं? नियंत्रण करते हैं। आगे देखें, रक्त प्रोटीन, प्लाज्मा प्रोटीन और हीमोग्लोबिन ये परिवहन में मदद करते हैं। एल्ब्यूमिन ये लीवर में संश्लेषित होने वाला प्रोटीन है। ये बिलीरुबिन को लाने ले जाने का काम करता है। बीटा ग्लोब्यूलिन प्लाज्मा में आयरन को स्थानांतरित करता है। एक्टिन और मायोसिन ये मांसपेशियों में पाया जाता है, जिससे मांसपेशियों में क्या होगा? संकुचन और शिथिलन होता है। अब देखें एंटीबॉडीज। एंटीबॉडीज भी प्रोटीन ही है। हमारे शरीर में बाहर से आक्रमण करने वाले रोग कारकों से हमारे शरीर की रक्षा करता है। तो ये भी क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं।